दोस्तों इस वक्त की बहुत बड़ी ख़बर आ रही है बीपी एसी टीरी टू पॉइंट जीरो में जो भी अनुक्संसित अभ्यरती है उनका अगर किसी कारण मस अभी तक वे कांसेलिंग नहीं कर पाये हैं तो पिछरावर क्योंती पिछरावर कल्यान विभाग के अंत्रगत उन्हें 28 फरवड़ी 24 बोधवार को अंतिम मौका दिया गया है अगर इस दिन कांसेलिंग कराने से चुके तो फिर कभी नहीं मिलेगा मौका ठीक है दोस्तों देख रहे हैं दुस्तान पिपर के माध्यम से पिछरावर गया होती पिछरावर कल्यान विभाग के दहती है सु पिछरावर कल्यान विभाग को अंतिम मौका दिया गया है 28 फरवड़ी 24 को अगर आप अभीता कांसेलिंग नहीं करा पाएं किसी भी कारण वाज से तो आप कांसेलिंग करा ले इसके बाद कोई मौका नहीं दिया जाएगा ठीक है दोस्तों देखिए दोस्तों सिक्षाव भाग के अंत्रगत भी बीपीसी टियरी 2.0 मेवेसे वह अभीता किसी कारण वाज कांसेलिंग नहीं करा पाएं हैं उनको भी अंतिम मौका दिया गया है वह 29 फरवड़ी 2024 तक यो युगदान कर ले करने के तिथी 29 फरवड़ी 2024 निर्धारित की जाई है पिचरा और गया तो पिचरा और कल्यान विभाग में 28 फरवड़ी तक आप कांसेलिंग करा सकते हैं जबकि सिक्षा विभाग के अंत्रगत टीरी टू में अगर आपको कांसेलिंग तदत निक्ति पत सब्सक्राइब के उपरां बिद्याले पदस्थापन का अधिस निर्गत है इस संब्सक्राइब में ऐसे पदस्थापित नौव नियुक्त शिक्षकों को इता दौरा सुच के जाता कि विद्याले में उनके युगदान के अंतिम्तिति 29 फ्रवड़ी 2024 निर्धारित की जात है अगर अभी तक विद्याले युगदान नहीं किये हैं तो आपको अंतिम उसर के रुप में 29 फ्रवड़ी 2024 तक मौका देया जाता है इसके बाद कोई भी मौका नहीं दिया जाएगा यानि तीस तारिक से आप विद्याले में शिक्षा विवाग के अंतरगात युगदान नहीं कर पाएंगे ठीक है दोस्तो और अभी तक कितने अभी हर्तियों नहीं आवेदन किया वह भी देख लेजिए सबसे कमा वेदन उच मादमी के दिसरे जरन के सिक्षक नुक्ति परिक्षा में सबसे अधिक आवेदन चटी से आठी से आठी के लिए प्राप्त हुआ है स कि अगर अभी तक आप विद्याले में नहीं किये हैं तो अन्तिम तिथी विद्याले में उग्दान करने कि वह 29 फरोड़ी दवाजर 24ज है और पिच्छा विभाग के अंतरगत और फिच्रावर टीच्छा काल्यान विभाग के अंतरगत आप कांसलिंग जो है अंतिम ऑसर 28 प्रोड़ द्वाज़ चुविस तक आपको लिंकर आ सकते हैं ठीक है दूस्तों थैंक्स दूस्तों